प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने बिहार से 6 नेताओं को अपनी टीम में शामिल होने के लिए सेलेक्ट किया इनमें लोग जनशक्ती पाटी के अध्यक्ष राम विलास पासवान, बीजेपी के पटना साहिप से सांसद, रवी शंकत प्रसाद, पूर्व केंद्रे मंत्री, राज मंत्री, गृरी राज सिंग को प्रमूशन देते हुए कैबिनेट मंत्री की शपत दिलाई गई वहीं आरकेस सिंग को राज मंत्री, सुतंत्र प्रभार और अश्वनी चौबे और पिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष नित्यानेंद राय को राज मंत्री के तौर पर शपत दिलाई गई है मोधी मंत्री मंदल में जेडियू को जगे नहीं मिली, हाला कि सीम नितिश कुमार ने मंत्री मंदल में शामिल नहीं होने की वज़ों को साफ कर दिया है लेकिन विपक्ष ने इस मुद्दे को हातों हात लिया है कॉंग्रेस प्रवक्ता प्रेम चंद्र मिश्रा ने कहा कि जेडियू का मंत्री परिशत में शामिल नहीं होना शपत ग्रहन में ग्रहन लगने जैसा है निदेश कुमार भाजपा के साथ असहज है और ये भाजपा का अहंकार भी बता रहा है मिश्टरा ने कहा कि बीजेपी ने नितिश कुमार के साथ अच्छा वैवार नहीं किया आरजेडी के राश्ट्री वपाध्यक्ष शिवानन तिवारे ने बीजेपी से कहा छे सांसेदो वाली लजेपी और सोला सांसेदो वाली जेडियू को एक ही तराजू पर तोल दिया गया है ये अंधेर नगरी वाली बात हो गई है नरेंद्र मोधी ने दूसरी बार प्रधान मंत्री पत की शपत ले ली है उनके साथ कुल 58 मंत्रियों ने भी पद और गोपनियता की शपत ली हाला कि इस बार उनकी मंत्री परिशत का चहरा बदल गया है पिछली सरकार के 22 मंत्रियों को ड्रॉप कर दिया गया है इनमें बिहार से कैबिनेट मंत्री रहे राधा मोहन सिंग और केंद्रे राज मंत्री रहे राम कृपाल यादव को इस बार टीम मोधी में शामिल नहीं किया गया राधा मोहन सिंग मोतिहारी पूरवी चंपारन से छटी बार संसत पहुंचे है फिर भी उन्हें छोड़कर कृशी मंत्राले में उनके सहयोगी रहे कजेंद्र सिंग शेखावत को मंत्री परिशद में जगय मिली है राधा मोहन सिंग को ड्रॉप किये जाने के पीछे उनका परफॉर्मेंस एक बड़ी वजह हो सकती है तो वहीं राम कृपाल को ड्रॉप करने का कारण नित्यानेंद राय का अच्छा परदर्शन रहा पुर्धान मंत्री नरेंद्र मोदी के मंत्री मंदल में जारखंड के खूंटी से लोकसबा चुनाव जीते अरजुन मुंडा भी शामिल हुए उन्होंने मंत्री पत की शपत ली अरजुन मुंडा जारखंड के तीन बार मुख्य मंत्री रह चुके हैं लोकसबा चुनाव में जारखंड में एंडिये ने 12 सीटों पर कबजह किया है शपत ग्रहन करने से पहले अरजुन मुंडा ने पूर लोकसभा उपाध्यक्ष कडिया मुंडा के दिल्ली स्तितावास पर जाकर उनसे अशिरवाद लिया बताते चलें कि कडिया मुंडा का टिकट कटने के बाद ही अरजुन मुंडा को बीजेपी ने खूटी से उमिद्वार बनाया था मोदी सरकार की दूसरी पारी को लेकर पूरे देश में उत्साह दिखा बिहार जारखन में जगे जगे पर मोदी और उनके मंत्री मंडल की शपत को लेकर खुशी से लोग नासते जूमते दिखे, सडकों पर पटा के फोड़ कर किया खुशी का इजहार बिरु रिपोर्ट बिहार तक झाल